Hello students, let's see the question. So the question says what are the ions present in ferric oxide? तो देखो ऑक्साइड से तो समझ में आ रहा है कि ये ऑक्सीजन का एनायन है, तो यानी O two माइनस, क्योंकि ऑक्सीजन का वैलेंसी कितना है, टू होता है। अब फेरिक में से IC ये वाला सफिक्स को हम गौर करेंगे, क्यों? क्योंकि कुछ एलिमेंट्स होते हैं जिसके वेरिएबल वैलेंसी होता है, यानी इनके more than one type of valency possible है। तो आयरन का क्या है, आयरन का टू एंड थ्री है। अब इन जनरल बात करते हैं, देखो अगर कोई कंपाउंड जो लेस वैलेंसी है उससे बने हो तो हम ओ यू एस ये वाला सफिक्स लगाते हैं, और अगर कंपाउंड जो हायर वैलेंसी है उससे बने हो तो आई सी ये वाला सफिक्स लगाते हैं। तो यहाँ तो फेरिक है यानी आई सी लगे हुए हैं, तो यहाँ जो वैलेंसी है दिस वैलेंसी इज थ्री, यानी थ्री इलेक्ट्रॉन्स निकले हुए हैं आयरन से, ठीक है। तो इसका क्या चार्ज हो जाएगा फिर, Fe three plus. तो आपको क्या क्या आयंस मिले, Fe three plus and O two minus, कहाँ पर है वो, ऑप्शन बी। तो आई होप ये समझने में आपको कोई डिफिकल्टी नहीं है। Thank you so much.